हेलो दोस्तों, देखिए मार्केट में अच्छी खासी गिरावट होती हुई नजर आ रही है, ठीक है, और इस गिरावट में लोग आपको थोड़ा सा बेचैन भी कर रहे होंगे, PORTFOLIO देख के आप बेचैन भी हो रहे होंगे और परेशान भी हो रहे होंगे। इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है, क्योंकि जब, अ, कमाया जाता है और उस तरीके से जाता है तो वो समझ में आता है। और काफ़ी लोग यहाँ पर अलग-अलग तरीके से गाने भी गा रहे हैं, जैसे कि हम बात करें VIJAY KEDIA SIR की, जो हमारे आइडियल, आइडल भी है, ओके, बट हम बात करें तो उन्होंने, अ, गाना आना गा के वो बता भी रहे हैं कि किस तरीके से क्या होता है, क्या होता है, क्या नहीं होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सिंपल ये है कि गिरावट हो रही है तो क्या ये गिरावट का असर केवल हम पे ही पड़ रहा है या दूसरों पे भी पड़ रहा है? जो यहाँ पर हमें गाने गा गा के बता रहे हैं VIJAY KEDIA SIR, तो क्या उनके PORTFOLIO पे भी असर हो रहा है? तो उसी चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। हम यहाँ पर VIJAY KEDIA SIR से रिलेटेड बात, उनके PORTFOLIO से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। क्या उनका PORTFOLIO भी नीचे आया है आपकी तरह? तो उसी से रिलेटेड बातें करेंगे और जानेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि I am SMALLCAP INVESTOR channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखने पे ध्यान दें। जब चीज़ों को सीखने पे ध्यान देंगे, पैसे आज नहीं तो कल यहाँ पर बनते हुए नजर आएंगे, ओके। और यहाँ पर आप देखिए, वीडियोस देखिए, वीडियोस में आपको सीखने को मिलेगा। अदरवाइज आपको और अच्छे से सीखना है, बारीकियाँ सीखनी है, आपको फंडामेंटल सीखना है, आपको टेक्निकल सीखना है कि क्या-क्या चीज़ें किस पर्टिकुलर चीज़ में, किसी पर्टिकुलर स्टॉक्स में इंपॉर्टेंट रहती है, शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, वो सब चीज़ जानना है तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, ओके, सब कुछ यहाँ पर आपको बताया जाएगा। और जब आप उस चीज़ को सीख लोगे, एक साल का एक्सपीरियंस लोगे, ठीक है, आप धीरे धीरे अपने आप को इम्प्रूव करते हुए नजर आओगे। तो पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes और वन टू वन क्लासेज होगी। पर्सनली मैं आपको यहाँ पर सिखाते हुए नजर आऊंगा। और साथ में अगर काम करना है तो सेम इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में आप हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। PORTFOLIO जितना बड़ा हो उतनी अच्छी बात है। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर किस तरीके से चूज करते हैं वो बताते हैं। तो देखिए गिरावट हो रही है, जब गिरावट हो रही है तो कोई हर कोई यहाँ पर अलग-अलग लेवल आपको बता रहा होगा और बता रहा होगा कि अब क्रैश हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ठीक है, क्रैश हो गया, क्या पहली बार क्रैश हुआ है? सबसे पहली बात हम वो करेंगे। तो आप देखिए क्रैश इससे पहले भी हुआ है, कभी थोड़ा हुआ है, कभी ज़्यादा हुआ है। यहाँ पर भी देखोगे तो दो हज़ार इक्कीस में जब यहाँ पर हाई बना था दो हज़ार बाईस लास्ट में, तो उसके बाद आप देख पा रहे हो लगभग लगभग चौंतीस परसेंट इंडेक्स गिरता हुआ नजर आया था। कुछ, अ, महीने यहाँ पर परेशान करता हुआ नजर आया था, कुछ, अ, महीने और कुछ एक, एक आध साल, और फिर उसके बाद जब भागता हुआ नजर आया, इसी इंडेक्स ने यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न भी दिए। तो सबसे पहले आपको इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे यहाँ पर फोकस करना होगा, ठीक है। आपको ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि यहाँ पर अच्छी चीज़ है तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है नीचे गिरेगा तो ऊपर भी जाएगा, और बेकार चीज़ है तो फिर यहाँ पर जैसे कि VIJAY KEDIA SIR कहते हैं कि भंगार स्टॉक भी है, तो भंगार स्टॉक्स भी है तो भंगार स्टॉक्स तो नीचे ही चले जाएंगे, बट जो अच्छा होगा गिरेगा, गिरने का कंसोलिडेट करके यहाँ पर ऊपर चले जाएगा। यही मार्केट का असूल है और इसी तरीके से मार्केट चलती हुई नजर आती है। तो आपको अपने इस PORTFOLIO को देखना होगा, ठीक है, कि आपके PORTFOLIO में कौन सा स्टॉक है और उसके बेस पे आपको काम करना होगा। दूसरी बात, दूसरी बात अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको ध्यान रखना है जब चीज़ें ज़्यादा भाग जाती है तो वो गिरती हुई कहीं ना कहीं एट ए पर्टिकुलर पॉइंट यहाँ पर गिरती हुई नजर आती ही आती है। और दूसरी और अलग बात करें तो यहाँ पर देखिए इंडिया की ग्रोथ स्टोरी अलग है। जब यहाँ पर इंडिया अलग भागेगा, जीडीपी जब हमारी यहाँ पर बात करें एट परसेंट के हिसाब से चलती हुई नजर आ रही है आने वाले टाइम में, तो जब इस तरीके से सब चीज़ अच्छी होती हुई नजर आ रही है तो चीज़ें छोटी कंपनी भी भागती हुई नजर आएंगी, बड़ी कंपनी भी भागती हुई नजर आएंगी। वो यहाँ पर जो, जो हज़ार करोड़ कमा रही है वो दो हज़ार कमाएगी, जो दो हज़ार है वो चार हज़ार, और जो एक लाख करोड़ है वो उसी तरीके से कमाती हुई नजर आएगी। तो जब वो कमाएंगी तो ऑब्वियसली बात है शेयर होल्डर भी पैसा बनाते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं किससे रिलेटेड, हम बात करने वाले हैं VIJAY KEDIA SIR से रिलेटेड। तो यहाँ पर VIJAY KEDIA SIR कौन है, ओके, बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आप सभी लोग इन्हें जानते हो, ठीक है, एक अच्छे बड़े इन्वेस्टर है। तो जहाँ पर आपके PORTFOLIO में यहाँ पर गिरावट है, मेरे खुद के PORTFOLIO में लगभग बीस परसेंट की गिरावट हो चुकी है, ठीक है। और मोस्टली शेयर क्या थे, मोस्टली शेयर मैं स्विंग करता हूँ, तो स्विंग के केसेस में आ, मैंने स्टॉप लॉस को फॉलो नहीं किया, जो मेरी गलती थी, बट स्टिल कोई परेशानी नहीं है। अच्छे स्टॉक्स लेके रख रखे, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर स्टॉक है, तो कोई इसलिए डरने वाली बात नहीं है। बात करें क्या आपका ही PORTFOLIO बीस परसेंट तीस परसेंट नीचे आया है, तो इसका आंसर हम यहाँ पर देखते हैं। तो देखिए अभी सुबह तक लगभग थर्टीन परसेंट था और अभी की बात करें तो अभी लगभग बीस परसेंट ये VIJAY KEDIA SIR, यहाँ देखिए Vijay Kishan Lal Kedia fell by twenty percent to eleven eighty. कुछ निकल गए हो अभी इस दौरान तो पता नहीं है, बट स्टिल अगर हम डेटा के हिसाब से यहाँ पर मैच करें तो यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट उनके भी PORTFOLIO में जा चुके हैं, ठीक है। और अगर आप इनके PORTFOLIO के स्टॉक्स देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि VIJAY KEDIA SIR भी स्मॉल कैप में ही इन्वेस्ट करते हैं, वो कोई निफ्टी फिफ्टी में नहीं जा रहे, ठीक है। और उन्हें भी पता है कि जो चीज़ें नीचे गिरती है वो भागती भी है, और इनके PORTFOLIO को देख के आपको समझ में भी आएगा कि जब चीज़ें गिरती है तो यहाँ पर देखिए कभी जब उनका PORTFOLIO दो हज़ार सत्रह में पाँच सौ करोड़ रुपए पे था तो दो हज़ार बीस की गिरावट तक आधा होता हुआ नजर आया था। उसके बाद इन्होंने होल्ड किया और उन्हीं स्मॉल कैप स्टॉक्स ने, ठीक है, वो दो सौ करोड़ ढाई सौ करोड़ के PORTFOLIO को चौदह सौ पंद्रह सौ करोड़ तक पहुंचाया। और दोबारा जब गिरावट हो रही है तो सेम एज इट इज यहाँ पर देखिए उनका भी PORTFOLIO अभी ग्यारह सौ अस्सी करोड़ के आसपास बच गया है, ठीक है। और ये गिरावट क्या पहली बार हुई है, तो ये गिरावट बीच बीच में होती रही है। यहाँ पर भी देखोगे साढ़े छः सौ करोड़ से लगभग लगभग इनका PORTFOLIO कितना आता हुआ दिखाई था, साढ़े पाँच सौ, इसके अलावा साढ़े सात सौ अड़तीस करोड़ से सीधे छः सौ करोड़ के आसपास का PORTFOLIO. तो ये गिरावट नॉर्मल है, वो आपके साथ भी हुआ है, ठीक है, वो इनके साथ भी हुआ है और सबके साथ जितने भी बड़े-बड़े धुरंधर है मार्केट के उनके साथ भी गिरावट हुई है। बस आपको देखना है, आपको टाइम देना है कि आपके स्टॉक्स अच्छे हैं या नहीं है। अच्छे हैं वो सबसे पहले मूव करते हुए नजर आएंगे और पैसे बनाते हुए नजर आएंगे। जैसे कि हम बात करें, इनके पास दिसंबर 2023 में लगभग 1.5% की होल्डिंग है एल्कन इंजीनियरिंग। तो क्या एल्कन इंजीनियरिंग ऊपर ही बटा है, इनके स्टॉक गिरा नहीं है, तो उससे रिलेटेड हम बातें कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए एल्कन इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कितना परसेंट गिर चुका है, लगभग लगभग हम यहाँ पर ये यहाँ तक था, लगभग 29-30% के आसपास की इसमें टॉप से गिरावट हो चुकी है, ठीक है। और दूसरा स्टॉक्स देखते हैं, टालब्रोज की बात करते हैं, लगभग 1% की होल्डिंग है। तो टालब्रोज अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर आप देखिए टालब्रोज, तो टालब्रोज ऑटो ये ना, तो टालब्रोज ऑटो देखोगे तो लगभग लगभग यहाँ पर आप देखिए ये शेयर 34% तक गिर चुका है, ठीक है। तो आपका ही नहीं इनके भी PORTFOLIO गिर चुके हैं। यहाँ पर Mahindra and holidays and resort लगभग 1% के नीचे की हिस्सेदारी है, ठीक है, सेम हिस्सेदारी नहीं है इसलिए यहाँ पर कम दिखा रहा है। तो यहाँ पर महिंद्रा हॉलीडेज वाला हम देखते हैं, महिंद्रा आ, एक मिनट, ये देखिए कौन सा है, महिंद्रा हॉलीडेज, ठीक है। तो महिंद्रा हॉलीडेज यहाँ पर निकाल दिया। तो यहाँ पर देख लेते हैं ये टॉप से कितना गिरा हुआ है। तो टॉप से अगर इसे भी यहाँ पर आपका यहाँ पर कैलकुलेट करोगे, ठीक है, तो ये टॉप से कितना गिरा हुआ है, तो लगभग लगभग 20% की गिरावट इस पर्टिकुलर शेयर में ही है। अतुल ऑटो की बात करें, ठीक है, तो अतुल ऑटो क्या गिरा हुआ है, तो अतुल ऑटो को भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। तो अतुल ऑटो तो इनकी बहुत पुरानी होल्डिंग है, तो इसे भी यहाँ पर देखना है, काफ़ी नीचे के भाव पे इन्होंने ले रखा है, लगभग 10% की गिरावट है। और टॉप से देखें तो क्या टॉप से इनकी भी वेल्थ यहाँ पर गई है, तो ऑब्वियस सी बात है इनकी भी वेल्थ गई है, लगभग 30% ये शेयर भी गिर चुका है। और दूसरे शेयर को भी देखोगे, न्यूलैंड, क्या न्यूलैंड गिर चुका है? हाँ न्यूलैंड भी गिरा है। न्यूलैंड भी अगर हम बात करें टॉप से कहाँ 3000 के आसपास ये चलता हुआ नजर आ रहा है। कहाँ तक गया था? 4000 के आसपास गया था। और देखिए न्यूलैंड लेबोरेटरीज ही है if I am not wrong, हाँ ठीक है। तो यहाँ देखिए ये शेयर क्या गिर चुका है, तो यहाँ पर देखिए सॉरी तिहत्तर हजार से तिहत्तर सौ रुपये से लगभग 22% की गिरावट इस पर्टिकुलर शेयर में भी होती हुई नजर आ चुकी है। इसके अलावा ओम इंफ्रा, तो ओम इंफ्रा को एक बार हम देख लेते हैं, क्या ओम इंफ्रा में आ, यहाँ पर गिरावट है, तो आपको पता चलेगा ओम इंफ्रा में गिरावट है, बट थोड़ी बहुत गिरावट है, ज़्यादा गिरावट नहीं है, ठीक है। ऊपर से अगर बात करें डेढ़ सौ रुपये से, यहाँ पर हम बात करें एक सौ सत्तावन रुपये से, लगभग लगभग बीस परसेंट की गिरावट इस पर्टिकुलर शेयर में भी है। पटेल इंजीनियरिंग, पटेल इंजीनियरिंग लगभग तीस परसेंट तक जा चुका है, ठीक है। तो पटेल इंजीनियरिंग की बात करें तो पटेल इंजीनियरिंग यहाँ पर देख लीजिए, तो पटेल इंजीनियरिंग में भी आप देखोगे तो यहाँ पर देखिए लगभग चौंतीस परसेंट। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का देखिए और भी बहुत सारे स्टॉक्स है, जाके आप देख लीजिएगा तो आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा इनके पास कौन सी होल्डिंग दिसंबर 2023 के आसपास है। बट स्टिल कहने का मतलब क्या था, कहने का मतलब यही है कि आपके और मेरा ही PORTFOLIO नीचे नहीं आया है, ठीक है। जब ये गिरावट हो रही है, ठीक है, तो आपका मेरा PORTFOLIO नहीं, पूरा का पूरा जो मार्केट है, ठीक है ना, वो नीचे आया है, ठीक है। और आपको ये समझना होगा कि ये एक्सटर्नल रीजन है या इंटरनल रीजन है। एक्सटर्नल रीजन क्या होता है, एक्सटर्नल रीजन जैसे कि सेबी ने कुछ कह दिया, ओके, उसकी वजह से म्यूचुअल फंड बेचना शुरू कर दिया, तो इस वजह से ये गिरता हुआ नजर आ रहा है। क्या इस वजह से? और इंटरनल रीजन हो गया कि कंपनी खराब है, तो कंपनी खराब है उस केसेस में अगर होता तो यहाँ पर फिर आपको निकलना पड़ता, बट एक्सटर्नल रीजन की वजह से है कि पूरा मार्केट गिर रहा है, पूरे शेयर गिरते हुए नजर आ रही है, ठीक है ना, पूरे शेयर लाल लाल होते हुए नजर आ रहे हैं, तो इस वजह से है। तो इस वजह से है तो यहाँ पर ना तो VIJAY KEDIA SIR ने बेचा है, ना ही यहाँ पर मैंने बेचा है, और ना ही अच्छे अच्छे जो इन्वेस्टर है वो बेचते हुए नजर आएंगे। तो सिंपल सी बात क्या है, सिंपल सी बात ये है कि एक्सटर्नल रीजन की वजह से चीज़ें नीचे आई है, और जो चीज़ें नीचे आती है वो यहाँ पर ऊपर भी जाती है। सिंपल सा असूल ये मार्केट का रहा ही रहा है, ठीक है। बस क्या होता है, टाइम देना पड़ता है और उस दौरान आपको यहाँ पर परेशानी होती है, इसमें भी कोई दोहराई वाली बात नहीं है। तो बीच बीच में आप यहाँ पर जब हिस्ट्री को चेक करोगे ना तो हिस्ट्री आपको बताएगी कि चौंतीस परसेंट गिरा था, उसके बाद कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद लगभग अस्सी नब्बे परसेंट भागा भी था। फिर यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर से नौ हज़ार से यहाँ पर लगभग लगभग बत्तीस सौ तक आया था, बट उसके बाद भी आप देखोगे तो टॉप बनाया। तो इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे आपको विश्वास है, आपको विश्वास है कि इंडिया अब आगे चलने वाला है, इंडिया के दिन यहाँ पर है, तो ये गिरावट भी होती रहेगी और इसी तरीके से भागता हुआ इंडेक्स भी नजर आएगा। और इंडेक्स जब भागेगा तो ऑब्वियसली बात है, इंडेक्स कब भाग रहा है, स्टॉक्स की वजह से ही भाग रहा है, तो स्टॉक्स भी भागते हुए नजर आएंगे। जो यहाँ पर आज लाल दिखाई दे रहे हैं वो यहाँ पर कल दोबारा रेड होते हैं, यहाँ पर ग्रीन होते हुए नजर आएंगे। टाइम लग सकता है, तो उस तरीके से आपको देखना है, ठीक है। किसी के कहने पर बेचना नहीं है, किसी के कहने पर खरीदना नहीं है। सिंपली आपको अपने स्टॉक्स को एनालाइज करना है कि आपके स्टॉक्स महंगे तो नहीं है, प्लस में आपका ने कोई बेकार स्टॉक्स तो नहीं ले रखा, जैसे कि यहाँ पर VIJAY KEDIA SIR कहते हैं भंगार स्टॉक्स है काफ़ी मार्केट में, तो क्या आपने भंगार स्टॉक्स तो नहीं ले रखा? ऐसा है तो शायद हो सकता है वो यहाँ पर ना चले काफ़ी सालों तक, जब यहाँ पर आपका भाव कभी ना कभी आता हुआ दिखाई दे। बाकी जो गिरा है अच्छे स्टॉक्स है तो दोबारा भागते हुए नजर आएंगे जैसे ही मार्केट रिकवर करेगी। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे और यहाँ पर इन इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हो और कोर्स कर सकते हो। तो like comment share, thank you so much, God bless.